गैर बासमती सेला चावल को लेकर बड़ी खबर। दरअसल केंद्र सरकार के गैर बासमती सेला चावल पर लगे 20 फीसद के निर्यात शुल्क को आगे भी बरकरार रखने का निर्णय लिया गया है। इसकी आशंका पहले से ही थी, क्योंकि घरेलू बाजार में इसकी कीमतें काफ़ी ऊंची चल रही हैं। अगस्त 2023 में ही सेला चावल पर 20 फीसद का निर्यात शुल्क लगाया गया था, जबकि इससे पहले 20 जुलाई 2023 को गैर बासमती कच्चे चावल के व्यापारिक निर्यात पर प्रतिबंध लगा दिया गया था, जो अभी भी बरकरार है। दरअसल खरीफ मार्केटिंग सीजन में धान चावल की सरकारी खरीद पिछले साल से कम होने की संभावना है, जबकि घरेलू मंडियों में इसकी आवक सीमित है। इससे कीमतों में फिलहाल मजबूती बनी हुई है। हालांकि सरकार ने खुले बाजार बिक्री योजना के तहत चावल का स्टॉक नियमित रूप से बाजार में उतारा है और अब उसने अपनी अधिकृत एजेंसियों के माध्यम से अट्ठाईस रुपये प्रति किलो की दर से भारत ब्रांड चावल भी बेचना शुरू कर दिया है, लेकिन खुले बाजार भाव पर इसका कुछ खास असर नहीं पड़ा है। इससे सरकार की चिंता बढ़ गई है, जो बढ़ती खाद्य महंगाई को कंट्रोल करने के लिए हर संभव कदम उठा रही है। दरअसल गैर बासमती सफ़ेद चावल का शिपमेंट बंद होने के बाद सेला चावल के निर्यात पर जोर दिया जा रहा है, जिससे इसका भाव मजबूत बना हुआ है। प्रमुख निर्यातक देशों में चावल का सीमित स्टॉक बचा है, जबकि आयात देशों में मांग मजबूत बनी हुई है। इसके चलते भारत से सेला चावल का अच्छा निर्यात हो रहा है और 20 फीसद का निर्यात शुल्क लागू होने के बावजूद भारतीय गैर बासमती सेला चावल वैश्विक बाजार में प्रतिस्पर्धी मूल्य स्तर पर उपलब्ध है, जिसके चलते भारत में निर्यात मांग अच्छी खासी निकल रही है और कीमतों में तेजी का माहौल बना हुआ है। Bureau report, market times TV.